हेलो दोस्तों, नमस्कार आप सबको। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही हेल्दी चने की भाजी, चने का साग जो होता है वो। तो ये बहुत ही मैं इतना अच्छा बनता है ना, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट। तो मैं इस अलग तरीके से बना रही हूँ, आप लोग ज़रूर देखें मेरे इस वीडियो को, मेरे वीडियो को लाइक करना। तो ये देखिए, सबसे पहले मैं चना ली हूँ, चने का साग जो है उसको अच्छे से उसकी कोमल कोमल जो पत्तियाँ होती है उसको तोड़ लेंगे हम और उसको ही हमको इस्तेमाल करना है। तो इसको मैं पहले एकदम बारीक बारीक टुकड़ों में काट लूँगी। तो इसके लिए मैंने ये हाशिए का इस्तेमाल किया है, चाकू से नहीं काट रही हूँ क्योंकि इसको एकदम बारीक काटना है। तो ये छोटे छोटे होते हैं ना, तो इसको चाकू से काटना थोड़ा सा मुश्किल होता है। तो इस तरीके का इस्तेमाल अगर आप इससे नहीं काट सकते तो आप चाकू से भी काट सकते हैं। और इससे क्या होता है ना, बहुत जल्दी जल्दी कट जाता है एक ही साथ ज़्यादा ज़्यादा, इसलिए मैं इससे काट रही हूँ। और इसको यूपी में हसुआ बोलते हैं, आप लोग के यहाँ क्या बोलते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और मेरे वीडियो को लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों। तो देखिए इस तरीके से सबसे पहले हम इसको बारीक बारीक टुकड़ों में काट लेंगे बहुत अच्छे से। और ये बहुत ईजिली कट जाता है, मेरे को तो बहुत आसान लगता है इससे काटना। दोनों चीज़ों से मैं काट लेती हूँ, चाकू से भी और हंसिए से भी। तो सबसे पहले हमको इसको काट के रख लेना है अच्छे से, छोटे छोटे एकदम बारीक बारीक टुकड़े काटने हैं इसके, क्योंकि ये जो चने का साग होता है जल्दी से गलता नहीं है ना, तो इसलिए हमको इसको बारीक करना होता है। जब पालक वगैरह चौलाई है तो वो सब तुरंत गल जाता है, मगर ये चने का साग बहुत ही वो मतलब अगर पानी में भी उबालो तो वो अलग ही पत्ता दिखता है। तो मैं पानी का इस्तेमाल नहीं करूँगी, मैं अलग तरीके से बनाऊँगी। इसके लिए आप लोग मेरी पूरी वीडियो ज़रूर देखना, स्किप करके मत देखना। मैंने स्टेप बाय स्टेप सब बताया है इसमें और बहुत यूनिक तरीका है, सबको बेहद पसंद आएगा। तो देखिए ये अभी मैंने सारे काट के रख लिए हैं। अभी मैं इसको अच्छे से धोऊंगी पहले, तो मैं इसको एक थाली में ले जाती हूँ किचन में और फिर इसको मैं धोऊंगी। तो देखिए ये हो गया, इतना सारा कट गया। ये ढाई सौ ग्राम लिया था मैंने। तो ये है, अब हमारा तैयार हो गया कट के छोटे छोटे टुकड़ों में। तो इसके बाद हम इसको अब धोएंगे अच्छे से। इसको बहुत अच्छे से साफ़ तरीके से धो लेना है। इसको मैंने पहले भी धो के और फिर रख दिया था ऐसे ही थोड़ा फैला के, और उसके बाद कट किया है। इसके बाद फिर मैं धो रही हूँ, तो अच्छे से एकदम साफ़ हो जाना चाहिए। तो साफ़ पानी से धो लेना है हमको। इसके बाद हम इसको एक बर्तन में रख लेंगे और फिर इसका, इसको tasty बनाने का तरीका मैं बताती हूँ कि क्या करना है। तो हम पहले तो हम इसको निकालेंगे। इसके बाद देखिए मैंने इसको निकाल के एक प्लेट में रख लिया है और कितना हरा हरा सा दिख रहा है।
और इसके बाद हम क्या करेंगे, एक मैंने एक पतीले में रख दिया था पानी गर्म करने के लिए, वो एकदम खौल गया। तो उसके बाद मैं छन्नी रख रही हूँ और इस पर मैं इसको उबालूँगी भाप में, सिर्फ पानी नहीं डालना है। पानी डालने से उसका टेस्ट पूरा ख़राब हो जाता है। एक आध बार मैंने बनाया हुआ है ऐसे पानी वाला, वो बहुत ख़राब लगता है, वो किसी को पसंद भी नहीं आता। तो इस तरीके से मैंने ट्राई किया तो फिर ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बना। तो इस तरीके से आप ज़रूर बनाना और मुझे कमेंट करके बताना। तो ये इस तरीके से देखिए भाप में पक गया और ये इसका कलर चेंज हो गया, ये पक गया है। हाथ से छूने से भी वो मसल जा रहा है तो वो पक गया। और ये देखिए उसका वो भाप की वजह से ना उसका पानी का कलर भी बदल गया था। तो अभी ये हमारा बढ़िया सा भाप में पक के चना का साग जो है वो तैयार हो गया। अब हम इसको एक ऐसे रख देंगे, ऐसे ही ठंडा होने देंगे। और क्या क्या डालेंगे वो सब चीज़ें मैं आपको बताती हूँ। तो देखिए ये बहुत अच्छे से पक गया है। अब मैं इसको ऐसे ही छोड़ दूँगी थोड़ा। और अभी हम डालेंगे एक पूरा लहसुन डालना है, ये अदरक का एक इतना टुकड़ा, ये टमाटर भी डालूँगी। अगर आपका साग ज़्यादा है तो आप इनकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं, मेरा ढाई सौ ग्राम है तो इसलिए। और इसके लिए अभी मसाला ले रही हूँ, गरम मसाला, उसमें मैंने धनिया वगैरह भी पीस लिया था और आधा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर और आधा चम्मच ही मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ। और मैं कढ़ाई रख दिया था मैंने, तो तेल गरम हो गया, खौल गया एकदम। तो मैंने इसमें लहसुन जो था ना, लहसुन अदरक को मैंने कूट के रख लिया था, टमाटर को काट लिया था। तो सबसे पहले मैं तेल एकदम गर्म होने के बाद में उसमें डालूँगी लहसुन, इसके बाद अदरक, इसके बाद इनको हमको भून लेना है कुछ इस तरीके से ब्राउन ब्राउन सा। ये देखिए ऐसा भुन जाना चाहिए। अभी ये हमारा भून गया है तो देखिए इस तरीके का दिखना चाहिए एकदम, उसको हमको ना रेड नहीं करना है, ब्राउन ही रखना है। फिर हम टमाटर डाल देंगे, तुरंत तुरंत मैं नमक डाल देती हूँ और उसके बाद इसको मैं चला लूँगी। चलाने के बाद हम इसको कम से कम थोड़ी देर के लिए ढक के रखेंगे, पकने देंगे दो मिनट या तीन मिनट। वो थोड़ा सा टमाटर गल जाएगा और लहसुन अदरक में सब में मिल जाएगा इस, इसलिए। और हम इसको ऐसे ढकेंगे। अब हम जो मसाला बना के रखें ना, पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे, इस बात का ध्यान रखेंगे। अगर आपको चने का साग tasty tasty खाना है तो तो इसको हम ये डाल देंगे मसाला और भून लेंगे देखिए कुछ इस तरह। फिर इसको भी हम क्या करेंगे, अभी थोड़ा भूनने के बाद मैं इसमें डाल रही हूँ बेसन, जो इसका सीक्रेट है टेस्टी बनाने का। बेसन में भी देखिए मैंने पानी का इस्तेमाल नहीं किया, एक चम्मच बेसन लिया है मैंने। इसको भून लेना है दो मिनट या तीन मिनट, कुछ इस तरीके का दिखने लगा। पहले तो जब कच्चा रहता है ना इस तरीके से झाग से झाग सा दिखता है, अगर आपने किया होगा तो पता होगा। तो इस तरीके का झाग सा दिख रहा है अभी, तो हम इसको थोड़ा पकने देंगे।
तो ऐसे चलाते रहेंगे और इसको हम पकाएँगे, मतलब दो मिनट या तीन मिनट में बेसन भुन जाएगा। इसके बाद देखिए अब हम डाल देंगे तुरंत ये साग जो हमने रखा है उबला हुआ, इसको हम डाल देंगे और हम इसको भूनेंगे। इसको हमने डाल दिया अच्छे से। अब हम इसको चलाते रहेंगे लगातार, थोड़ी देर तक चलाएँगे इसको अच्छे से, उसमें जब तक ये सारा बेसन मसाला वगैरह मिल ना जाए तब तक। और आप लोग यकीन मानिए इस तरीके से आप बनाएँगे आपको बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा, पूरी फैमिली को बहुत पसंद आएगा, यहाँ तक कि बच्चे भी खा लेंगे। तो इस तरीके से ये देखिए अभी ये थोड़ी देर दो से तीन मिनट बाद देखा तो मैंने ऐसा हो गया है। और उबालने के बाद जल्दी बन जाता है, ये बहुत जल्दी बन जाएगा, ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो इस तरीके से आप चलाते रहें, थोड़ी थोड़ी देर पे भाप में पकाते रहें और जब तक उसका गीलापन रहे तब तक हमको पकाना है। और देखिए मैंने कोई भी एक्स्ट्रा पानी नहीं डाला है, उसी से ये पक रहा है और बस इस तरीके का दिखने लगा है। ये अब हमारा पकने की स्टेज पे आ चुका है। तो अभी हम इसको थोड़ा, अभी जब इस स्टेज पे आने के बाद एक बात का ध्यान रखें, आँच तेज़ कर दें। आँच तेज़ करके हाई फ्लेम पे हम इसको भून लेंगे, इस, इस तरीके से लगातार चलाएंगे तो ये जल्दी से सूख जाएगा थोड़ा सा और बहुत अच्छा लगेगा इस तरीके से। तो देखिए अब हमारा ये बन के तैयार हो चुका है, एकदम पूरा सूख गया। आप देख सकते हैं कि कितना चेंज आ गया है इसमें। तो पूरी तरह से साग तैयार है, बन गया है अब ये। तो अभी मैंने गैस बंद कर दिया, अब मैंने इसको उतार लिया है और अब बस खाने के लिए रेडी है गर्मा गर्म साग। आप इसको गर्म भी खा सकते हो, ठंडा खा सकते हो, जैसी मर्जी खा सकते हो, चावल से खा सकते हो, रोटी से खा सकते हो, हर चीज़ से अच्छा लगता है ये। तो देखिए बस बन गया हमारा साग, एकदम पक गया है, मस्त टेस्टी सा, बहुत टेस्टी, सच में आप मानो बहुत टेस्टी बना है। और अभी मैं तो खाने जा रही हूँ, तो मैं, मैंने रोटी बना लिया है, तो इसके साथ में थोड़ा सा चावल भी खाऊंगी। रोटी भी मुझे साग के साथ चावल बहुत पसंद है, तो पर अभी आपको रोटी के साथ दिखा रही हूँ। देखिए कितना अच्छा दिख रहा है, आप देख सकते हैं चने का साग कितना सॉफ्ट सॉफ्ट बना है। तो फिर मिलती हूँ दोस्तों एक नई रेसिपी के साथ। Bye bye, thanks for watching.